आज की कहानी भानगढ़ किले की है। कहा जाता है जो कोई इस भानगढ़ किले में रात को जाता है वह फिर वापस नहीं आता।
इस किले में एक खौफ का मंजर छाया हुआ है। यहाँ पुरातत्व विभाग ने भी रात में जाने से मना किया है।
दोस्तों, आज फिर मैं आप लोगों के कहानी के साथ और एक नई, एक अच्छी और अद्भुत स्टोरी लेकर मैं आप लोगों के समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है बहुत ही डरावनी है और रहस्यमयी है। दोस्तों, लोग भूतिया जगह पर जाना पसंद करते हैं, लेकिन दिन में, रात में नहीं। तो आज की कहानी है हमारी भानगढ़ किले की। दोस्तों, अपने भारत में कई डरावनी और भूतिया जगह हैं जिनसे जुड़े कई रहस्य मशहूर हैं और ऐसा ही एक रहस्य भानगढ़ किले से जुड़ा हुआ है जो हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, भानगढ़ का किला दुनिया भर में मशहूर है। इसे लोग बहुत खतरनाक बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि इससे चीखने की आवाज़ आती है, इस किले से घुंघरू बजने की आवाज़ें आती हैं। तो आज दोस्तों हम भानगढ़ किले से उन तमाम जानकारी को आप लोगों से साझा करने वाले हैं जिन्हें आप लोग नहीं जानते होंगे। तो आज हम आप लोगों को भानगढ़ किले की पांच वो बातें बताने वाले हैं जो आपने कभी नहीं सुनी होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, भानगढ़ किला सोलहवीं शताब्दी में बनवाया गया था। इस किले को आमेर आमेर के राजा भगवंत दास ने पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में बनवाया था।
यह किला बसने के बाद में लगभग 300 वर्षों तक यहाँ आबाद रहा। बाद में भगवंत दास के छोटे बेटे व अंबर आमेर के महान मुगल सेनापति मान सिंह के छोटे भाई राजा माधव सिंह ने 1613 ईस्वी से अपनी रिहाइश बना लिया। राजा माधव सिंह उस समय अकबर के सेनापति थे, जनरल के पद पर तैनात। कहानी नंबर दो दोस्तों, तो इस कहानी के अनुसार भानगढ़ किला जिस स्थान पर बना है वह स्थान योगी बालूनाथ का था, जो कि उनकी उनका तप स्थल था। उसने इस वचन के साथ महाराजा भगवंत दास को भानगढ़ किले बनाने की अनुमति दी थी कि उस किले की परछाई उसके तप स्थल पर ना पड़े। तो महाराजा भगवंत दास ने योगी बालूनाथ की
वचन जो है मान लिया और उनकी बात का मान रखा। किंतु महाराजा भगवंत दास के वंशज माधव सिंह ने इस वचन की अवहेलना करते हुए भानगढ़ किले की ऊपरी मंजिल बनवाने लगे और मंजिल की छाया बालूनाथ के तपस्थल पर पड़ी, जिससे क्रोधित होकर योगी बालूनाथ ने श्राप दे दिया कि यह किला वीरान हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। उन्हीं के श्राप के द्वारा कहा जाता है कि यह किला वीरान हो गया। नंबर तीन, दोस्तों कहा जाता है भानगढ़ किले की
राजकुमारी।
रत्नावती बहुत ही सुंदर थी। वह इतनी ज़्यादा सुंदर थी कि उनके चर्चे पूरे राज्य में थे। एक बार रानी अपनी सहेलियों के साथ मतलब अपनी सहेलियों के साथ बाज़ार गई इत्र की दुकान पर। इत्र की दुकान पर वो इत्र खरीदने के लिए मतलब इत्र लेने के लिए गई थी। तभी कुछ दूरी पर एक व्यक्ति खड़ा था, जिसका नाम था, जिसका नाम था सिंधु खेबड़ा। वह एक तांत्रिक था, तंत्र विद्या जानता था। वह रानी को देखकर रानी से मन ही मन प्यार करने लगा और उन्हें पाने की आशा करने लगा। तो तो सिंधु खेबड़ा इत्र की दुकान के पास जाता है। जो इत्र रानी ले रही थी, उस इत्र पर वह काला जादू कर देता है। इस बात का पता रानी को चलता है। रानी व इत्र को एक पत्थर पर बोतल जो है पटक देती हैं, तो बोतल जो है चूर चूर हो जाती है और इत्र पूरा पत्थर पर पड़ता है। उस काले जादू का असर इतना था कि वह पत्थर जो है सिंधु खेबड़ा के पीछे पीछे चलता है और उसे कुचल कर मार देता है। सिंधु खेबड़ा मरने से पहले एक श्राप देता है। उसने श्राप दिया कि इस किले में रहने वाले लोग जल्द ही मर जाएंगे, सभी लोग, और वो दोबारा जन्म नहीं ले पाएंगे और उनकी आत्माएं इसी किले में भटकती रहेंगी। अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं जानते, हम भी सुनी बातें कहते हैं। तो दोस्तों उसी के श्राप से आज भी कहते हैं लोग कि इस किले में आत्माएं भटकती हैं। तांत्रिक की मृत्यु के कुछ दिनों के बाद Bhangarh और अजबगढ़ दोनों राज्यों में युद्ध हुआ और सारे लोग मारे गए।
तो ये कहानी कुछ थी। नंबर चार दोस्त दोस्तों, भानगढ़ किले में रात में रहने से क्यों रोक लगाई गई, आखिर इसका क्या कारण था? भानगढ़ के स्थानीय लोगों के द्वारा कहा जाता है कि एक बार तीन लड़कों ने सूर्यास्त के बाद भानगढ़ किले में रहने का फैसला लिया। वह किले की वास्तविकता जानना चाहते थे कि इस किले की सच्चाई क्या है, लेकिन उस शाम कुछ ऐसा हुआ कि एक लड़का कुएं में गिर गया। किसी तरह अन्य दो लड़कों ने उसकी जान बचाई। फिर तीनों लड़के किले से जान बचाकर भागे, लेकिन इस दौरान सड़क दुर्घटना में मौत हो गई तीनों लड़कों की। इसी चक्कर में इस किले में कोई नहीं आता। आज इस तरह के किस्सों के बाद में भानगढ़ किले के अंदर रहना मना है, जाना मना है रात में। दिन में यहाँ पे लोग घूमने आते हैं। पॉइंट नंबर पाँच, इस तरह के किस्सों के बाद भानगढ़ के किले के अंदर रात में रहना मना है। एएसआई यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने एक बोर्ड लगाकर चेतावनी दी कि bhangarh kila परिसर में सूर्यास्त के बाद किसी भी व्यक्ति को भानगढ़ किले में जाने की अनुमति नहीं है। दिन में जा सकते हैं, इसको लोग देखने जाते हैं, इसका राज जानने जाते हैं। इसमें कितनी सच्चाई है लोग ये बहुत जानना चाहते हैं। तो आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से हमने आप लोगों को काफ़ी हद तक कुछ इसकी सच्चाई बताने की कोशिश की है। कहा जाता है कि इस किले में कभी कोई रात नहीं बिता पाया। जिसने भी इस किले में रात बिताई वो कभी भी कुछ बताने लायक नहीं रहा। तो ये राज है इस किले का। तभी कहा जाता है कि इस किले में आत्माएँ हैं या फिर रहस्यमयी रूह है। तो ये जानकारी थी और इस वीडियो को भी बनाने में उतनी मेहनत लगती है जितनी कि एक ब्लॉगर वीडियो बनाता है। तो बस फ़र्क इतना है, उसे जाना पड़ता है। दोस्तों, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, जिससे कि हमारी मेहनत थोड़ी सफल हो। और वीडियो को शेयर करें, अच्छा कमेंट करें कैसा लगा। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।